खर्च हो जाता है फाल्तू का है बिल्कुल वो काम है चाए पीना सवेरे उठके चाए सुड़कने लगते और कई तो ऐसे महान लोग हैं बिना ठटी जाए चाए पीने लगते वो तो मुझे कहते हैं कि चाए पीओ नहीं तो ठटी भी नहीं उतरती संडास नहीं जा सकते हैं इसलिए चाए पहले पीते हैं उनको बैट टी चाहिए बिस्तर पे चाए चाहिए और इसमें खर्चा कितना होता है एक किलो चाए डेड़ सो रुपई की है हर साल भारत के लोग सत्तर करोड किलो ग्राम चाए पी जाते हैं सोचो कितना पैसा खर्च करते हैं फाल तू और ये फाल तू इसलिए भी है कि चाए पी पी के अपना शरीर खराब होता है ज़्यादा चाए पीओगे नशा हो जाएगा नशा पता है किस बात का रोज चाए पीनी पड़ेगी एक दिन न पीएं तो सिर में दर्द हो जाएगा बहुत लोग मुझे कहते हैं एक दिन भी चाए ना मिले तो सिर घूमने लगता है तो ऐसा नशा किस काम का और दूसरी समस्या चाए पीओ तो पेट खराब चाए से पेट खराब पता है कैसे होता है चाए में कुछ केमिकल है एक केमिकल है उसका नाम है कैफीन दूसरा है निकोटिन तीसरा है टैनिन ऐसे 18-20 केमिकल है चाए में ये सब पेट में जाके अमलता बढ़ाते हैं अमलता समझते हैं एसिडिटी पेट में वैसे ही गैस एसिड बनता है अमल बनता है चाए पियो तो और ज़्यादा बनता है और पेट में जब अमल जादा बनने लगता है तो वो खून में चला जाता है खून की अमलता जब बढ़ती है तो असी रोग आते हैं शरीर में गुट्ने दुखना कमर दुखना कंदा दुखना जोडों में दर्द होना हर्ट इटेक होना फिर कई बार ब्रेन हैमरेज होना खराब से खराब रोग शरीर के खून की अमलता बढ़ने के बादी आते हैं और ये अमलता सबसे ज़्यदा चाए से बढ़ती है तो क्यों फाल तूमें पीना मत प्यो आदमी को छोड़ कर कोई चाए नहीं पीता मैंने बहुत बार कुत्ते को पिला के देखा नहीं पीता गाए को पिलाया नहीं पीती भैस को पिलाया वो भी नहीं पीती कोई जानवर चाए नहीं पीता पक्षी भी नहीं पीते दूद पीते हैं दही खा लेंगे पानी पीलेंगे चाय नहीं पीता कोई ये मनुष्य मूर्ख है जो पीता रहता है अकेला नहीं पीता हर घर में आने वाले को पिलाता है तू भी पी अपनी आतें जलाते हैं पेट जलाते हैं पैसा बरबाद करते हैं स्वास्त खराब होता है चाय पीने वालों को भूख नहीं लगती जिनको भूख नहीं लगेगी शरीर मजबूत नहीं होगा कमजोर होगा, कमजोर होगा तो बीमारिया इसलिए मत पियो आप चाय छोड़ दो सारा देश चाय छोड़ दे सब्तर हजार करोड रुपई देश के बच्चते है तो आप छोड़ दो कोई भी भारत के महापुरुष ने चाय नहीं पी कभी भी महात्मा गांदी, सरदार पटेल, सुबाश चंदर बोस, चंदर शेकर आजाद, शहीद भगत सिंग, उधम सिंग, किसी ने चाय नहीं पी आप क्यों पी रहे हो, बंद करो तो आप बोलोगे फिर क्या पी एं चाय की जगे, मैं आपको बताता हूँ दूद पियो आप बोलेंगे जी दूद पीने से क्या लाव है, दो लाव है, चाय बिकना अगर कम हो जाए, दूद बिकना बढ़ जाए तो दूद बिकेगा तो जानवर ज़्यादा पालने पड़ेंगे, तो मुनाफ़ा सब किसानों को मिलने लगेगा और चाय का मुनाफ़ा मिलता है जादा से जादा विदेशी कमपनियों को, हमारे देश में जो चाय बिक रही है न, वो सबसे जादा बेचने वाली कमपनी है, ब्रुक बॉर्ण, एक है टी सिटी, एक है आई टी सी, ये सब विदेशी कमपनिया है, तो जादा चाय बिकती है तो मुनाफ़ा विदेशियों को मिलता है ज्यादा दूद बिकेगा मुनाफ़ा किसानों को मिलेगा तो क्या अच्छा है दूद बिके तो दूद पियो चाय बन करो ठीक है अब कुछ लोग कहते हैं चाय की तलब लगे तो क्या करें उसका रास्ता मैं बताता हूँ आप बहुत अच्छा रास्ता पानी ले लो खूब गरम करो उसको पानी को उसमें तुलसी की पत्ती डाल दो अधरक डाल दो काली मिर्च डाल दो दाल चीनी डाल दो थोड़ा गुड़ डाल दो खूब उबाल लो और चाई की तरह से पीलो काढ़ा बनाके पीलो आप बोलेंगे इतना सब कौन करेगा तो खाली पानी को खूब गरम करो नीबू निचोड़ दो गुड़ डाल दो चाई की तरह से पीलो और ये भी नहीं कर सकते तो खूब पानी को गरम करो और चाई की तरह से पीलो बहुत फाइदा पता है क्या फाइदा है खूब गरम पानी जब हम पीते हैं तो शरीर के अंदर चाय का जितना जहर जमा है वो सब पेशाप के रास्ते निकल जाएगा शरीर शुद्ध हो जाएगा